Good morning class first, I am your maths teacher today, I will teach you maths Students, आज मैं आपको subject maths पढ़ा हूँगी बिटा, open your book बचो, page number 48 निकाल लीजिए Lecture 130 बिटा, question number 3, देखिए, fill in A बचो, 60 plus, answer क्या है? 69 तो बिटा, 60 plus 9 करेंगी, तभी तो हमारे 69 answer आएगा तो हमको क्या fill करना है? 9 Fill कर दीजिए बचो 60 plus 9 किया, answer क्या आया? 69 B 80 plus, answer देखिए, 87 है, तो हम यहाँ क्या fill करेंगे? 7 87 तो हमको fill करना है 7, कर दिया बिटा C 50 plus, answer है 55 50, तो 50 में 5 plus कर देंगे, answer क्या हो जाएगा? 55 ठीक है? तो आपको यहाँ क्या fill करना है? 5 इसी तरीके से D 90 plus, answer है 99 तो बिटा, 90 plus 9 करेंगे, तभी तो 99 answer आएगा? तो fill करना है 9, ओके? इसी तरीके से E answer देखिए, 54 50, आपको यहाँ fill करना है 50 50, 50 plus 4, 50 plus 4 किया? आणसर आगया 54, है ना? F आणसर देखिए, 76 तो हमें आग क्या fill करेंगे? 70 70 fill किया? 70 plus 6 किया? 76 तो आपको fill करना है 70 इसी तरीके से G answer है 68 तो हम क्या fill करेंगे? 60 क्योंकि 60 plus 8 जब हम करेंगे तो ही तो 68 आएगा तो 60 fill कर दीजिए ठीक है? H 93 तो 90 हम fill कर देंगे 90 fill कर दीजिए 90 plus 3 किया? 93 आ गया, है ना? तो बच्चो 90 fill कर दीजिए अब आपको हॉमबर्ग में क्या करना है बेटा? देखिए I J K L ये आपको हॉमबर्ग में complete करना है आपका question number 3 complete हो जाएगा ओके, lecture complete Thank you class